अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिए। चैनल पर नहीं हो <laughs> या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको दोस्तों फ्री में हमेशा मिलती रहे। साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर दोस्तों आ रही है साथियों, वो आ रही है एक फरवरी से प्रवासी निवास को संचालित रूप से रद्द कर दिया गया है। खबर क्या है? रेसिडेंसी अफेयर सेक्टर के छः महीने से अधिक समय के लिए देश के बाहर रहने वाले रेसिडेंसियों को इलेक्ट्रॉनिक्स कैंसिल करना शुरू होगा। यानी दोस्तों, इसके बारे में मैंने आपको कल के लगभग दो दिन पहले बताया था कि जो भी वर्कर छः महीने से ज़्यादा यदि कुवैत छोड़ के वो लोग वो, वो लोग अपने अपने मुल्क यानी अपने घर में रह जाते हैं तो उनका इलेक्ट्रॉनिक जो इलेक्ट्रॉनिक जो रेसिडेंसी है वो ऑटोमेटिक कैंसिल होना शुरू हो जाएगा। अनुच्छेद सत्रह के हिसाब से सरकारी क्षेत्र, अनुच्छेद उन्नीस निजी क्षेत्र में भागीदारी, अनुच्छेद बाईस निर्भर यानी अनुच्छेद तेईस अध्ययन और अनुच्छेद चौबीस व प्रायोजक, अनुच्छेद अठारह निजी क्षेत्र रोजगार के तहत सभी प्रवासी यदि छः महीने, जो जितने भी अनुच्छेद मैंने बताया यानी आर्टिकल नंबर, आर्टिकल सत्रह, आर्टिकल उन्नीस, आर्टिकल बाईस, आर्टिकल तेईस, आर्टिकल चौबीस, आर्टिकल अट्ठारह, इन सभी वर्कर रेसिडेंस वर्करों को दोस्तों वीज़ा को ऑटोमेटिक कैंसिल कर दिया जाएगा। तो जो भी भाई लोग आप जिन इस इस आर्टिकल नंबर का आप लोग वीज़ा आपके पास था, आप लोग काम करते थे, कुवैत में थे, आप लोग छुट्टी पे गए हो तो छः महीना के पहले आप लोग आ जाइए। ये नियम एक अगस्त 2022 से दोस्तों जारी किया गया था, जो कि इकतीस जनवरी 2023 को दोस्तों ये समाप्त हो जाएगा, यानी छः महीना पूरा हो जाएगा। अब जो भी आप लोग वापस नहीं आए हो तो आपका ऑटोमेटिक वीज़ा जो है वो कैंसिल होना शुरू हो जाएगा। तो ये ऑफिशियली दोस्तों अनाउंसमेंट किया गया है। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो कुवैत से साथियों आ रही है, आप लोग तो दोस्तों पता ही होगा कि अभी बहुत ही जल्द सोचिए वहाँ पे इंडिया का छब्बीस जनवरी भी आने वाला है और इजिप्ट का भी दोस्तों जो कॉन्टि इजिप्ट का भी साथियों वहाँ पे आने वाला है। तो इजिप्ट और continental full dress rehearsal Republic Day का दोस्तों इस साल वहाँ पे किया जा रहा है कर्तव्य पाथ में, यानी इजिप्ट इजिप्ट के आर्मी के साथ और इंडिया के कुछ जो है उनके साथ किया जा रहा है। तो दोस्तों वहाँ के जो इजिप्ट के जो प्रेसिडेंट थे अब्दुल फतेह अल वो भी वहाँ पे चीफ गेस्ट के तौर पे दोस्तों इस साल बुलाए जाएंगे चौहत्तरवां रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन के तौर पे। यानी कुवैत में जो एम्बेसी में जो सेलिब्रेट होगा तो दोस्तों इसी के तौर पे वहाँ पे वहाँ पे वहाँ पे इनवाइट किया जा रहा है। और इंडिया में भी दोस्तों जो वहाँ पे सेलिब्रेट किया जाएगा न्यू दिल्ली में, तो मिस्र के जो प्रधानमंत्री उनको इनवाइट किया जा रहा है चीफ गेस्ट के रूप में चौहत्तरवां इंडिपेंडेंस जो मनाया जाएगा उसके दौरान लाल किला के पास। अब दोस्तों चलते हैं सबसे इंपॉर्टेंट खबर जो आपने मेरे वीडियो के थम थंबनेल में आपने पढ़ा कि बिना आप पासपोर्ट के भी कुवैत कुवैत जा सकते हैं। तो दोस्तों इसमें पूरी सच्चाई क्या है वीडियो सुनने के बाद आपको समझ में आएगा, क्योंकि स्टार्टिंग में कुछ और आपको लग रहा होगा। तो अभी दोस्तों होता क्या है कि बहुत सारे भाई लोग जो हैं, चाहे वो इंडिया के हैं या पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश, अब जिस कंट्री से आप ताल्लुकात रखते हो, तो जो लोग भी आप लोग अभी कुवैत आना चाहते हो वर्क वीज़ा, एम्प्लॉयमेंट वीज़ा लेके, जिस कंसल्टेंसी के पास आप जाते हो, एजेंट के पास जाते हो, तो होता क्या है, वो कंसल्टेंसी आपका ओरिजिनल पासपोर्ट को आपको मांग के अपने पास जमा कर लेता है। इसके पीछे रीज़न ये होता है, उनका कहना ये होता है कि पासपोर्ट आप नहीं दोगे तो आपका वीज़ा इशू नहीं होगा। पर दोस्तों मैं आपको बता दूं, इसके पीछे सच्चाई ये होता है क्योंकि आप, आपका पासपोर्ट का वीज़ा अप्लाई करने के लिए कोई ज़रूरत ही नहीं है, यानी ओरिजिनल पासपोर्ट की कोई भी ज़रूरत नहीं होता है। यदि आप उनको जेरोक्स वगैरह या फिर कलर प्रिंट भी निकाल के देते हो तो भी आपका वीज़ा निकलने में कोई दिक्कत नहीं होता है। एजेंट आपके साथ इसलिए ऐसा इसलिए करता है क्योंकि वो आपको फंसा के रखता है, ताकि आप ओरिजिनल जब पासपोर्ट आपका ले लेता है तो वो फिर आप किसी के पास जाते नहीं हो, उसी के पास से आप वीज़ा को निकलवाते हो। तो उनका मेन मकसद यही होता है। पर भाई मैं आपको बता दूं, बिना वर्क आप जब भी कोई भी कंट्री जाते हो तो पासपोर्ट का कोई काम नहीं होता है। पासपोर्ट बस काम होता है कि आपके देश का पहचान, यानी इस कंट्री के आप नागरिक हो। आपको एग्जिट में और एंट्री में ही दोस्तों पासपोर्ट को मांगा जाता है, स्टंपिंग के लिए वगैरह जो भी मांगा जाता है। दुबई में तो दोस्तों स्टंपिंग भी अब नहीं होता है। तो मान के चलिए कि जहाँ भी, भी आप जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हो तो अपने ओरिजिनल पासपोर्ट को बिल्कुल भी मत दीजिएगा। दो चार हज़ार रुपये आप दे दीजिए, दो हज़ार रुपये आप दे दीजिए, वो अलग सी बात है, पर पासपोर्ट मत दीजिएगा, क्योंकि पासपोर्ट लेकर पूरा एजेंट आपको फंसा लेता है, फिर आप कहीं कुछ दूसरे पास भी नहीं जा सकते हो अच्छी जॉब मिलने के बावजूद भी। तो ये वीडियो को दोस्तों बनाने का मेरा मकसद ये था ताकि आप कोई भी भाई लोग गलती ये सब ना करें। तो ये कुछ अपडेट्स थी दोस्तों, कुछ खबरें थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, अल्लाह हाफिज़ एंड टेक केयर।